नमस्ते आप सबको, मैं हूँ Jyoti just another girl. Thank you so much for stopping by. सर्दियाँ आ चुकी हैं और सर्दियाँ आते ही हमारा जो skincare routine है वो हमें थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है समर के कंपैरिजन में, क्योंकि सर्दियों में स्किन थोड़ी सी ज़्यादा ड्राई होने लगती है, डिहाइड्रेटेड होने लगती है और स्किन को ज़रूरत होती है बहुत सारे हाइड्रेशन एंड मॉइस्चराइजेशन की। तो आज के वीडियो में मैं एक बहुत ही बेसिक और सिंपल सा winter skincare routine share करने वाली हूँ और ये होने वाला है हर स्किन टाइप के लिए और जो भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करने वाली हूँ सब होने वाले हैं अंडर रुपीज़ फाइव हंड्रेड। तो मैंने कोशिश की है कि मैं एक affordable winter skincare routine आपके लिए लेके आऊँ और ये एक बहुत ही बेसिक सा सिंपल सा skincare routine है जिसे आप मॉर्निंग एंड नाइट दोनों में फॉलो कर सकते हो। मॉर्निंग में you just have to use a sunscreen and night में आपको सनस्क्रीन यूज नहीं करनी है, that's it. Other than that कोई भी प्रोडक्ट चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए फटाफट से skincare routine करते हैं। मैं भी अपना फेस वगैरह कुछ भी मैंने वॉश नहीं किया है तो आपके साथ साथ ही मैं अपना skincare routine भी करूंगी। तो वैसे तो skincare routine का सबसे पहला स्टेप होता है फेस को वॉश करना, लेकिन अगर आपने मेकअप किया है या फिर सनस्क्रीन लगाते हो तो उसे रिमूव करने के लिए Cleansing Balm या फिर मेकअप रिमूवर यूज करना जरूरी होता है आपके नाइट टाइम रूटीन में। तो मैं स्टार्ट करूंगी Cleansing Balm से और एक Cleansing Balm जो मुझे बहुत ही अच्छा मिल गया पाँच सौ रुपए के अंदर, जिसे मैंने ऑलमोस्ट खत्म कर दिया है, वो है ये डीकंस्ट्रक्ट का Cleansing Balm। ये बहुत ज्यादा अच्छा है। ये इसमें point one percent of bisabolol and one percent oats oil का यूज करा गया है और ये बहुत ही जेंटली मेकअप को डिसॉल्व करता है और साथ ही साथ में सनस्क्रीन को भी डिसॉल्व करता है। तो ज़रूरी नहीं कि आप Cleansing Balm तभी यूज़ करो जब आपने मेकअप यूज़ किया है। सनस्क्रीन भी अगर आप यूज़ करो तो उसे रिमूव करने के लिए भी एक Cleansing Balm का आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ फेस वॉश से सनस्क्रीन कंप्लीटली नहीं रिमूव होता है। एंड ट्रस्ट मी, अगर आप डबल क्लेंजिंग करते हो ना आपके night time skincare routine में, तो आपको कुछ ही दिनों में ना बहुत पॉजिटिव चेंजेस आपके skincare, स्किन में नजर आएंगे। जैसे कि अगर आपको clogged pores, black heads, white heads का इशू है ना, तो वो काफी हद तक कम हो जाता है अगर आप डबल क्लेंजिंग करते हो, क्योंकि जो आपके पोर्स हैं वो क्लॉग नहीं होते मेकअप या सनस्क्रीन की वजह से। तो ये एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही कह लो इफेक्टिव Cleansing Balm है। जेंटली मेकअप को रिमूव करता है, स्किन को बिल्कुल भी इरिटेट नहीं करता है और ना ही बिल्कुल भी हैवी है स्किन पे। मेरी एक्ने प्रोन स्किन को इसकी वजह से कोई भी पिंपल्स वगैरह नहीं हो रहा। आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कितना ज्यादा यूज कर लिया। अब मुझे लगता नहीं है कि इसमें बहुत ज्यादा बचा हुआ है। ओके, तो मेकअप वगैरह सनस्क्रीन वगैरह रिमूव कर ली। अब वॉश करेंगे फेस को, और अगर आप मॉर्निंग रूटीन करें तो डायरेक्टली आप फेस वॉश ही यूज करोगे। तो मैं यहाँ पे दो फेस वॉशेस शेयर कर रही हूँ। ये है वो दो फेस वॉशेस। सबसे पहले है ये the Derma Co का क्लेंजर, जो कि oily combination and sensitive skin के लिए, और ये मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा है। और दूसरा है ये DOT & KEY का, इसका नाम है barrier repair plus hydrating gentle face wash. तो ये जो फेस वॉश है ना, ये स्पेशली Sensitive skin के लिए है और इसमें दो वेरिएंट आते हैं, dry skin वाला भी आता है, बट ये वाला मैंने बहुत ज्यादा यूज किया तो मैं इसी को इस वीडियो में फीचर कर रही हूँ। ये oily combination plus sensitive skin के, तो अगर आपकी स्किन विंटर में भी ऑयली हो रखी है, कॉम्बिनेशन हो रखी है, तो आप इसको यूज कर सकते हो। इसकी खास बात यह है कि ये बहुत ही ज्यादा जेंटल फेस वॉश है, सोप फ्री है, नॉन इरिटेंट है, नॉन ड्राइंग है। आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपकी स्किन खींची खींची ड्राई ड्राई सी फील हो रही है। तो मॉर्निंग में यूज करने के लिए ये फेस वॉश मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि मॉर्निंग में I don't like to use a face wash जो कि मेरी स्किन को खींचा खींचा या ड्राई सा कर दे, ऐसा लगे ना कि अब तुरंत ही से मुझे मॉइस्चराइजर लगाने की ज़रूरत है। तो ये फेस वॉश मुझे मेरे मॉर्निंग रूटीन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। काफ़ी ये लेदर नहीं करेगा, तो ऐसा नहीं है कि इसको लगा रहे हो आप और झाग नहीं बना तो बहुत सारे यूज़ कर लो, ये बहुत ज़्यादा लेदर नहीं करता because it is soap free. एक से डेढ़ पंप इनफ है इस फेस वॉश की, तो बहुत ही ज़्यादा जेंटल है। If you have sensitive skin do try the face wash. Second face wash है ये DOT & KEY का बैरियर रिपेयरिंग फेस वॉश। ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और अगर आपकी स्किन नॉर्मल ड्राई कॉम्बिनेशन है तो आप इस फेस वॉश को यूज़ कर सकते हो। ये फेस वॉश को मैं मेरे नाइट टाइम रूटीन में यूज़ करना पसंद करती हूँ। ये भी जेंटल है, स्किन को बिल्कुल भी ड्राई खिंचा खिंचा फील नहीं करेगा। और अगर आपका जो बैरियर है वो डिस्टर्ब्ड है, डैमेज्ड है, तो भी ये फेस वॉश काफ़ी अच्छा है। बाय द वे ये फेस वॉश को ना मैं गर्मियों में भी यूज़ करती हूँ, बट सर्दियों में भी ये बहुत ही अच्छा काम करता है। जेल बेस्ड ये फेस वॉश है, you just need pea size amount, that's it, और बहुत ही अच्छे से फेस को क्लीन कर देता है विदाउट मेकिंग इट ड्राई। ये वाला भी जो फेस वॉश है ना, ये भी आपके बैरियर को रिपेयर करने के लिए काफ़ी अच्छा है। और विंटर में हमेशा ऐसे ही फेस वॉश चूज करें जो कि आपके बैरियर को रिपेयर करने का काम करे, आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई ना बनाए और काफ़ी ज़्यादा जेंटल हो। तो ये दोनों ऑप्शंस बहुत अच्छे हैं। तो जैसा मैंने कहा कि एक बहुत ही बेसिक रूटीन मैं शेयर कर रही हूँ, तो मैं यहाँ पे कोई आपको सैलिसिलिक एसिड या फिर ए एच ए, रेटिनॉल ये सब नहीं बताऊंगी। मैं एक बहुत ही बेसिक ऐसा सिरम आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि हर स्किन टाइप वाले विंटर में आराम से यूज कर सकते हैं, जो कि स्किन को बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट करेगा, जिससे विंटर में हमारी स्किन को ज़रूरत होती है काफ़ी सारे हाइड्रेशन की, प्लम्प बनाएगा, बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देगा, और वो है हाइलुरोनिक एसिड। और मेरा फेवरेट हाइलुरोनिक एसिड सिरम है ये लॉरियल का हाइलुरोनिक एसिड सिरम। इसमें दो साइजेस आते हैं, ये जो है ये छोटा वाला साइज है, तो अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो आप इसको ले सकते हो। बाय द वे एक बॉटल इसकी ऑलरेडी मैंने खत्म कर ली थी, अभी जब विंटर स्टार्ट हुआ तब मैंने ये दूसरी बॉटल इसकी परचेज करी। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसकी वजह से मुझे कभी भी एक्ने पिंपल्स नहीं हुए, ना ही इसने ऐसा मुझे लगा कि मेरे पोर्स को क्लॉग किया है। तो हमेशा हाइलुरोनिक एसिड सीरम को आप आपके डैम्प स्किन पे लगाएं, कभी भी dry skin पे नहीं लगाना है। फेस को वॉश किया, डैम्प स्किन पे हाइलुरोनिक एसिड सीरम की आपको तीन से चार ड्रॉप्स अप्लाई करनी है, क्योंकि हाइलुरोनिक एसिड जो है वो डैम्प स्किन पे ही बहुत अच्छा काम करता है। आपके जो मॉइस्चर है, जो आ, कह लीजिए कि वाटर है ना, उसको होल्ड कर लेता है और आपकी स्किन को बिल्कुल भी डिहाइड्रेटेड नहीं होने देता है। तो एक सिरम जो कि कह लीजिए विंटर में स्टेपल है मेरा, वो है हाइलुरोनिक एसिड सीरम। इसे आप मॉर्निंग एंड नाइट दोनों टाइम में आराम से यूज कर सकते हो। एंड अगर आप कोई मतलब अदर एक्टिव वाला सीरम भी यूज कर रहे हो तो उसके साथ भी आराम से चल जाता है। तो सीरम के बाद हम अप्लाई करेंगे मॉइस्चराइजर, जिसके लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। सबसे पहले है ये फॉक्सटेल का मॉइस्चराइजर, ये है फॉक्सटेल का ceramide super cream hydrating moisturiser. अभी मतलब जब विंटर सीजन स्टार्ट हुआ था तो मैं रिसर्च करी थी मॉइस्चराइजर्स फॉर विंटर, तो मैंने काफ़ी अच्छे रिव्यूज देखे इसके and I purchase this one. इसको मैंने कह लो लगभग पंद्रह बीस दिन तो आराम से यूज़ किया है एंड I fell in love with this moisturiser ये एक जेल क्रीम कंसिस्टेंसी का मॉइस्चराइजर है। काफ़ी लाइट वेट है मतलब Uh, मेरी स्किन uh, अभी कह लो कि कॉम्बिनेशन बिहेव कर रही है। बाय द वे ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए है। अभी मेरी स्किन कॉम्बिनेशन बिहेव कर रही है और मुझे कुछ बहुत ही ज़्यादा ऐसा ग्रीसी नहीं चाहिए बट हाँ ऐसा चाहिए जो कि मेरी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज एंड हाइड्रेट नरिश करे। ये बिल्कुल वैसा ही है, बहुत ही कह लो कि सुपर नरिशिंग मॉइस्चराइजर है ये, क्योंकि इसमें यूज़ करके तीन तरीके के सेरेमाइड्स का, और सेरेमाइड्स बेसिकली बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं हमारे स्किन के। और वैसे तो मैं हमेशा ऐसा कहती हूँ कि सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइजर यूज़ करिए, बट जब भी विंटर आता है ना तो सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइजर यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि हमारे स्किन को वो ना बहुत ही अच्छे से नरिश करके रखता है। तो इसमें तीन तरीके के सेरामाइड्स का यूज़ करके, साथ ही साथ में इसमें हाइलुरोनिक एसिड का भी यूज़ करेंगे तो ये स्किन को बहुत अच्छे से नरिश करती है, हाइड्रेट करती है, बहुत ही प्यारा मॉइस्चराइजर है ये। इसकी बस एक चीज़ जो कि कुछ लोगों को बॉदर कर सकती है वो ये कि इसमें फ्रेग्रेंस है, ये फ्रेग्रेंस फ्री नहीं है और इसकी फ्रेग्रेंस ऐसा नहीं कि माइल्ड है, थोड़ी सी हाँ है, मतलब स्ट्रॉन्ग की तरफ इसकी फ्रेग्रेंस है। तो अगर आपकी स्किन फ्रेग्रेंस से इरिटेट होती है तब मैं ये बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी, बट अदर देन दैट ये बहुत प्यारा मॉइस्चराइजर। और दूसरा मॉइस्चराइजर है ये the Derma Co का ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर। ये मॉइस्चराइजर उनके लिए लाइक अगर आपकी स्किन विंटर में भी ऑयली कॉम्बिनेशन बिहेव करती है और आपको चाहिए कुछ ऑयल फ्री लेकिन अगेन जो कि थोड़ा नरिशिंग हो, अच्छे से स्किन को मॉइस्चराइज करे, हाइड्रेट करे ना, तब आप ये मॉइस्चराइजर यूज कर सकते हो। ये बहुत अच्छा लगा मुझे क्योंकि जैसा मैंने बताया कि अभी मेरी स्किन कॉम्बिनेशन बिहेव कर रही है, तो इसमें यूज कर गया हाइलुरोनिक एसिड का, सेरेमाइड्स का एंड मल्टी विटामिन्स का। और अगेन ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देते, डिहाइड्रेटेड नहीं होने देते, स्किन को काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज करते हैं, नरिश करते हैं, स्किन को प्लम बनाते हैं, लंबे टाइम तक हाइड्रेटेड रखते हैं। तो ये भी मॉइस्चराइजर काफ़ी अच्छा है इफ यू हैव winter में नॉर्मल ऑयली या फिर कॉम्बिनेशन स्किन। और बाय द वे ये फ्रेग्रेंस फ्री भी है। ओके, लास्ट बट बहुत ज़्यादा या कह लीजिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप हमारे skincare routine का जो कि है सनस्क्रीन। और सनस्क्रीन के लिए मैं रिकमेंड करूंगी डॉक्टर शेट्स की ceramide and vitamin C sunscreen. इस समय जब विंटर में ये सनस्क्रीन हर स्किन टाइप वाले यूज कर सकते हैं, चाहे आपकी स्किन ऑयली की तरफ है या फिर आपकी स्किन ड्राई की तरफ है। काफी अच्छा आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। अगेन ये भी एक सेरामाइड बेस्ड सनस्क्रीन है, तो अगेन काफी, अगेन कितना बोल रही हूँ मैं तो, काफी रिच नरिशिंग सनस्क्रीन है। स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं बनाएगी, स्किन को आपके मैट फिनिश नहीं देगी, येट ग्रीसी भी नहीं है, तो चिपचिपी नहीं है, लाइट वेट है, मैट फिनिश नहीं देगी, स्किन को हाइड्रेटेड रखती है और वो थोड़ी सी ड्यूई फिनिश देती है। बाय द वे ये एक हाइब्रिड सनस्क्रीन है, मतलब इसमें केमिकल एंड फिजिकल दोनों फिल्टर्स का यूज करा गया है। साथ ही साथ में इसमें एस पी एफ फिफ्टी And P A triple plus rating है मतलब कि एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन है यूवीए एंड यूवीबी दोनों रे से स्किन को प्रोटेक्ट करेगी। इसमें यूज कर गया one percent of ceramide complex and two percent of vitamin C complex, साथ ही साथ में वन परसेंट हाइलुरोनिक एसिड। तो जैसा मैंने कहा कि इसमें सेरामाइड है, हाइलुरोनिक एसिड है, तो ये स्किन को काफी अच्छे से हाइड्रेट भी करेगी, नरिश भी करेगी, मॉइस्चराइज भी करेगी एंड क्योंकि सनस्क्रीन है तो सनरेज से प्रोटेक्ट भी करेगी। नाउ लास्टली मैं शेयर कर रही हूँ तो बहुत ही अच्छे लिप बाम। सबसे पहले ये वैसलीन का लिप थेरेपी, जो कि बहुत ही सस्ता आता है बट बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपको टिंटेड लिप बाम चाहिए तो आप इसके लिए जा सकते हो। Look at the beautiful rosy colour, बहुत ही प्यारा सा रोजी पिंक कलर देता है ये और चिपचिपा बिल्कुल नहीं है। और वैसलीन कितना कितने अच्छे से लिप्स को मॉइस्चराइज करता है, वी ऑल नो दैट, तो इसके बारे में मुझे ज्यादा बखान करने की जरूरत नहीं है। इसमें ना हल्की सी फ्रूटी सी फ्रेग्रेंस भी है, तो ये आप डे टाइम में आराम से यूज कर सकते हो। बट अगर आपको टिंटेड लिप बाम नहीं चाहिए ना, तो मेरे पास एक बहुत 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 जबरदस्त ऑप्शन है जिसको मैंने आई थिंक मेरे लास्ट टू लास्ट वीडियो में शेयर भी किया था, वो ये है मिनिमलिस्ट का S P F thirty lip balm. तो ये लिप बाम में एस पी एफ थर्टी है, तो आपके लिप्स को ये प्रोटेक्ट भी करेगा। बट ऐसा नहीं कि इसमें एस पी एफ थर्टी तो आप इसको रात में यूज नहीं कर सकते, आराम से यूज कर सकते हो। मैं करती हूँ, बाय द वे इसका कैप मुझसे खो गया है। तो ये कुछ ऐसा सा दिखता है, काफी थिक है देखने में, बट आप जब इसको लिप्स पे अप्लाई करोगे ना तो बहुत ही एकदम आराम से मक्खन के जैसे लिप्स पे मेल्ट हो जाता है। इसमें hyaluronic acid and again ceramides है, तो बहुत अच्छे से लिप्स को हाइड्रेट करता है, नरिश करता है, मॉइस्चराइज करता है और काफी लंबे टाइम तक, मतलब अगर मैं इसको दिन में एक बार लगा लूं, मुझे नहीं याद कि मुझे इसको दोबारा तिबारा लगाने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये इतना अच्छा है। और मैंने पहले भी मेंशन किया था कि इसने मेरे लानेज के लिप बाम को मेरे लिए रिप्लेस कर दिया। मतलब मैंने लानेज का लिप बाम यूज़ किया था ना, उसके बाद मुझे कोई लिप बाम उसके आगे अच्छा ही नहीं लगता था, मतलब वैसा कोई परफॉर्म ही नहीं करता था। बट ये जो लिप बाम है, इसको खरीदने के मतलब इसको यूज़ करने के बाद मुझे लगता नहीं कि मैं अपने लानेज के लिप बाम की तरफ देखती भी हूँ। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा, अगर आपके extremely dry and chapped lips हैं तो आप एक बार ये लिप बाम को ज़रूर ट्राई करेगा। प्लस इसमें एस पी एफ थर्टी है जो कि एडेड सन प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है। सो या ये था आज का वीडियो। ये बहुत ही सिंपल बेसिक रूटीन मैंने शेयर किया है, बट इसको सारे स्किन टाइप्स वाले यूज कर सकते हैं। एंड ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये अंडर रुपीज फाइव हंड्रेड जरूर है, बट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त प्रोडक्ट है ये, मतलब ऐसे प्रोडक्ट्स हैं। तो सबकी जो परचेज लिंक्स है एंड प्राइस है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए, क्योंकि ऐसे मुझे याद नहीं तो मैंने वीडियो में वर्बली किसी का प्राइस नहीं बताया है। तो किसी भी इन्फॉर्मेशन के आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिएगा। ये वीडियो यूजफुल लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, और अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून, टेक केयर और नमस्ते।